नमस्कार दोस्तों, Suruchi a1 Kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बनाएँगे khajur dry fruit roll. Khajur dry fruit roll यह हम बच्चों या सभी के लिए बना सकते हैं। कभी-कभी बच्चों को खजूर खाना ऐसे पसंद नहीं होता तो हम उन्हें यह रोल दे सकते हैं। खजूर से सर्दी के मौसम में हमें गर्माहट मिलती है, जिससे हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। खजूर रोल में हमें खजूर और ड्राई फ्रूट दोनों के फायदे मिलते हैं। खजूर रोल एक पौष्टिक और स्वादिष्ट रोल है, तो चलिए देखते हैं। khajur dry fruit roll बनाने के लिए हम लेंगे खजूर। यहाँ पे मैंने नरम खजूर ली है 400 ग्राम। इसके हम बीज निकाल के लेंगे। काजू लेंगे 30 ग्राम, बादाम लेंगे 30 ग्राम, अखरोट लेंगे 20 ग्राम, पिस्ता लेंगे 20 ग्राम, इलायची लेंगे 7-8, जायफल लेंगे, खसखस लेंगे 2-3 चम्मच, घी लेंगे 2-3 चम्मच। सबसे पहले मैंने यहाँ पे खजूर के बीज निकाल के लिए हैं। अब हम इसे अच्छे से बारीक कट कर लेते हैं। अगर आप चाहो तो इसे मिक्सर में से भी पीस सकते हो। मैंने यहाँ पे इसे अच्छे से बारीक कट कर लिया है। अब हम ड्राई फ्रूट को भी कट कर लेते हैं। यहाँ पे हम आधा चम्मच जायफल और इलायची है उसको हम बारीक पीस लेते हैं। एक चम्मच हम चीनी डालकर इसे अच्छे से बारीक पीस लेंगे। यहाँ पे मैंने इसका पाउडर बना लिया है। यहाँ पे मैंने ड्राई फ्रूट को भी अच्छे से बारीक कट कर लिया है। इस तरह से काजू, बादाम, अखरोट, पिस्ता। गैस पर हम एक कढ़ाई रख देंगे, उसमें डाल देंगे हमारी खसखस 2-3 चम्मच जो हमने ली है। इसे अब हम 2 मिनट के लिए भून लेंगे। हमें यहाँ पे हल्का सा ब्राउन कलर आने तक इसे भून लेना है। इसे अच्छे से कलर आ चुका है, मैंने इसे बाउल में निकाल लिया है। अभी उसी कढ़ाई में हम डाल देंगे घी एक डेढ़ चम्मच। इसे थोड़ा गर्म होने दिया है। अब हम इसमें डाल देंगे सभी ड्राई फ्रूट, बादाम, काजू, अखरोट और पिस्ता। इसे भी अच्छे से गोल्डन ब्राउन कलर आने तक भून लेंगे। हम इन्हें मीडियम फ्लेम पे भून के लेंगे। इन्हें इस तरह से भून लेने से ड्राई फ्रूट क्रंची बन जाएँगे। इन्हें ब्राउन कलर आ चुका है, गैस को बंद कर देंगे और इन्हें बाउल में निकाल के लेंगे। अभी कढ़ाई में डाल देंगे डेढ़ चम्मच घी। घी को गर्म होने दिया है। अब हम इसमें डाल देते हैं खजूर, जो कि हमने बारीक पीसेस में कट कर लिए हैं। अगर आप चाहो तो इन्हें मिक्सर में से भी पीस सकते हो। अभी इसे भी भून लेते हैं 2-3 मिनट के लिए।
इसी चम्मच को हम लगातार चलाते रहेंगे और इसे भून के लेंगे। सभी खजूर एक जगह पे इकट्ठी हो रही है। ये अच्छे से भून चुकी है। गैस को बंद कर देंगे और इसमें डालेंगे इलायची और जायफल का पाउडर जो हमने बना के लिया है। इसे मिक्स कर लेंगे अच्छे से। एक चम्मच डाल देंगे खसखस। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हम यहाँ पे थोड़ी खसखस बचा के रखेंगे गार्निशिंग के लिए। अभी इसमें डाल देते हैं ड्राई फ्रूट जो हमने भून के लिए है। इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। खजूर को भूनने के लिए हमें ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा, सिर्फ दो तीन मिनट ही लगते हैं। अभी ये सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो चुकी है। एक प्लेट को हम घी लगा के लेंगे और इसमें डाल देंगे जो हमने खजूर का डो बनाया है वो, और इसे हल्का सा ठंडा होने देते हैं। अभी ये ठंडा हो चुका है। हाथों को थोड़ा सा घी लगा के लेंगे ताकि वो चिपके नहीं, और इसका रोल बना के लेंगे। इस तरह से हम इसे शेप दे देंगे। अभी ये अच्छे से रोल बन चुका है। ये बहुत ही आसानी से बन जाएगा आपका। अब हम गार्निशिंग के लिए प्लेटफॉर्म पे थोड़ी सी डाल देंगे खसखस और पिस्ता, और इसे हल्के हाथों से इसे प्रेस करेंगे ताकि सभी जगहों पे खसखस और पिस्ता लग जाए। अब हम लेंगे एल्यूमिनियम फॉइल पेपर। इसमें हम रख देंगे खजूर रोल को और इसे अच्छे से टाइटली रैप करके लेंगे। इस तरह से इसे गोल गोल करके लेंगे और दोनों साइड से अच्छे से इसे पैक कर लेंगे। इस तरह से इसे फोल्ड कर देंगे। यहाँ पे दोनों साइड से मैंने इसी तरह से कर लिया है। अब हम इसे रख देंगे दो घंटे के लिए फ्रिज में सेट होने के लिए। यहाँ पे दो घंटे हो चुके हैं। मैंने जो हमारा खजूर रोल है उसे निकाल के लिया है। अब हम इसके ऊपर का फॉइल पेपर निकाल के लेते हैं। इस तरह से ये अच्छे से सेट हो चुका है। अब हम इसे कट करके लेते हैं। अभी रोल को हम स्लाइस में कट करके लेंगे। यहाँ पे हमने इसे फ्रिज में रखा था, इस वजह से स्लाइस काटने में बहुत ही आसानी हो जाती है। इस तरह से कट कर लेंगे। यहाँ पे मैंने इसे कट कर लिया है। आप देख सकते हो यहाँ पे ड्राई फ्रूट बहुत ही अच्छे से सेट हो चुके हैं और बहुत ही अच्छे लग रहे हैं। तैयार है हमारा खजूर ड्राई फ्रूट रोल। आपको यह रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.